दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को छह ऐसे Government Stocks बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार Dividend अनाउंस किया है। एंड आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं छह Government Stocks की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा इन्होंने किस किस वैल्यू से यहाँ पे Dividend अनाउंस किया है, साथ ही साथ मैं बताऊंगा इनका करंट स्टॉक प्राइस क्या चल रहा है एंड इसके साथ ये भी बताऊंगा Dividend देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट क्या होने वाली है। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों, अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताता हूं आपको कौन से हैं छह Government Stocks जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार Dividend अनाउंस किया है। चलिए दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 2850 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया ट्वेंटी रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है ट्वेंटी ऑफ मार्च की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी ऑफ मार्च की। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके Dividend का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटी ऑफ मार्च से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है SAIL यानी कि steel authority of India limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 88 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है सिक्सटीन ऑफ मार्च को एंड जो बोर्ड मीटिंग का पर्पस रहने वाला है वो Dividend को लेकर रहने वाला है एंड Dividend की रिकॉर्ड डेट कंपनी ने ऑलरेडी अनाउंस कर दी है, वो होने वाली है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च की। अब देखना यह है कि कंपनी कितनी वैल्यू से यहाँ पे Dividend अनाउंस करती है एंड अगर ज्यादा वैल्यू से अनाउंस किया तो डेफिनेटली हमें स्टॉक में काफी अच्छी रैली देखने को मिल जाएगी। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 96 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है सेवनटीन्थ ऑफ मार्च को एंड जो पर्पस रहने वाला है वो सेकंड इंटर्म Dividend को लेकर रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Gail इंडिया लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 109 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है थर्टीन्थ ऑफ मार्च को। पर्पस रहने वाला है Dividend को लेके एंड कंपनी ने ऑलरेडी Dividend देने की रिकॉर्ड डेट अनाउंस कर दी है जो कि होने वाली है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Nalco यानी कि national aluminium corporation limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 82 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। इस कंपनी ने भी यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है थर्टीन्थ ऑफ मार्च को। पर्पस Dividend को लेकर रहने वाला है एंड कंपनी ने भी रिकॉर्ड डेट ऑलरेडी अनाउंस कर दी है Dividend देने की एंड जो रिकॉर्ड डेट है वो होने वाली है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च की। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को या फिर और किसी भी स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको उसकी Dividend अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो इनकी जो रिकॉर्ड डेट्स अनाउंस हुई हैं इन रिकॉर्ड डेट से दो से तीन दिन पहले आपको इन स्टॉक्स को परचेस करना होगा ताकि ये जो Dividend है इनका जो बेनिफिट है वो आप लोगों को मिल पाए। आइए अब बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगला एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है हुडको लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 43 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है फोर्टीन ऑफ मार्च को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो भी Dividend को लेकर रहने वाला है। तो अब इन सारी स्टॉक्स को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख सकते हो because जिस भी कंपनी ने यहाँ पे काफी अच्छी वैल्यू से Dividend अनाउंस किया अपनी प्रीवियस हिस्ट्री के अकॉर्डिंग, उस स्टॉक में हमें डेफिनेटली काफी अच्छी रैली देखने को मिल जाएगी। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना ही, यही छह Government Stocks थे जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार Dividend की अनाउंसमेंट करी थी। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Fino media के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.